राजी कम्यूनिस्ट पार्टी के आहवान पर हमिरपुर की जीला इकाई ने राजेपाल को ग्यापन भीज कर स्वास्ते उपकर्ण खरीद खोटाले में भाष्पा के पूर्प अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल को गरफतार कर मामले की जांच उच न्यायले के जद से करवाने की मांग की है कम्यूनिस्ट पार्टी के रास्ट्री सचिप डॉक्टर कश्मीर सिंग ठाको ने इस मामले में मुख्यमंत्री जहरम ठाकर को नैतिकता के आधार पर जम्यदारी लेते हुए इस्तिफात देने की मांग भी की है कश्मीर सिंग ठाको ने कहा कि मामला सं पच्छबी की बात करती है मगर इस मामले में कोई भी कारवाई नहीं हो रही है उन्होंने कहा कि भाश्पा को पूर्ब अध्यक्ष डॉक्टर राजी बिंदल को गिरफतार करना चाहिए ताकि मामले में सनलिप्त अन्य लोगों को पता चल सके आज बात की कमिनिस पार्टी मार्क्सवादी की और से राजे कमिटी की और से हम लोगों ने आज एक ग्यापन राजेपाल मोदे को दिया है और हिमाचल परदेश में जो स्वास्थय कुप करणों में जो बटाला हो गा इसमें राजी बिंदल ने सेल्फ एड्मिशन मॉरल ग् अमन्स K всю के बें सेल्फ एड्मिशन के तौर पर इस्तिफा दे रहे है उसका भी दंधामात का इसारा मामला है क्रोणों रुपेय का तो उसको भी ग्र्तारी होने चीब भारत्ययजंता पार्टी कश्मीर सिंग ठाको ने कहा कि मुखे मंत्री जराम ठाकर को नैतिकता के अधार पर इस्तिफा दे देना चाहिए उन्हें कहा कि करोना महामारी के दुरान स्वास्ते उपकर्णों में घोटाला चिंतनिय है और इसकी जांच निश्पक्ष होनी चाहिए उन्हें कहा कि इस मामले में भाजबा के इमानदार नेताओं की पोल खुल कर रख दी है और अगर सरकार इस मुदे पर सही जांच नहीं करती है तो पार्टी धरना परदर्शन करने से भी गुरेश नहीं करेगी दूसरा हाई कोड जैसे इसकी तैय में जाना पड़ेगा क्योंकि ये विवाग तो चीम मिनिस्टर के पास है वैसे तो मारल ग्राउंड बनता था कि चीम मिनिस्टर को इस्तीफा देना चाहिए था पर नहीं दे रहे हैं पर राजी बिंदल की गिर्थारी के बाद मामला खुल जाएगा कि इसका हिस्सा कहां का जाना था तो हम यह समझते हैं कि ये बहुत संगीन मामला है एक तब करोना के उससे लोग मर रहे हैं टीपी किट मिल नहीं रहा है देश का आर्थी खालत बहुत खराब है और दूसरा भाजपा के नेता जो है इस बीमारी में भी लोगों को लूटने में सरकार को लूटने में लगे हुए है यह बहुत गंबीर और चिंता की बात है देश के लिए तो जो लोग चट के ऊपर से बोलते हैं बहुत इमानदार ह आज कोई इमानदारी की पोल खुल रही है तो इसलिए जो है हम यह मांग करते हैं गुवर्णर साब से किसी हाई कोड जजस से इसका जांच करवाईए पर उससे पहले राजी बिंदल की गिरतारी करो वो करने ही पड़ेगी रिठ्वी सिंग की गिरतारी बहुत लेट हुई वो पहले उजणी चाहिए थी डारेक्टर के साथ और डारेक्टर जिसने गिरतार किया उसने अड्मीट कर दिया अस्ताल में तो इसका मतलब क्या है कि सरकार कर गई है जो है वो ठीक नहीं है तो यह हम आज ग्यापन दिये हैं और अमीद करते हैं कि गुवर्णर साब कुछ कारवाई करेंगे नहीं करेंगे तो अंदोलन बढ़केगा से